है एब्डीवन वेलकम वेक्टू दे चैनल तो यूनिट थर्ड हमारी चलने है सोचल लेंट फर्मेंसी के तो सबसे लाज्ट जो डो टॉपिक बचे हुए है इस यूनिट के तो उन्हें हम इस पीडियो में कवर करेंगे और इसके बाद यह जो यूनिट थर्ड है वो हमारी फिनष हो जाएगी टॉपिक हम यहां पर देखने वाले हैं यूनिवर्सल इंब्ड ग्रोग्राम किया है तो यह कि एक नैशनल हेल्फ प्रोग्राम है जो कि इंडिया में लांच किया गया था नाइटीनिटिव में ऑब्जेक्टिव इसका है रिद्यूसिंग मॉर्विडि जो किया वैक्सिन से प्रेवेंट की जा सकती हैं तो उन डिजीज की वैसे किसी की डैथ ना हो तो इस चीज को रिड्यूस करना इसका में अबजेक्टिव है जो इम्मुनाज़ेशन प्रोग्राम है प्रोग्राम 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 है लिएपिटाइटस भी डिप्थेरिया हो गया परेटिस हो गया टेटनेस मेसल्स रूबेला जापनीज एंसेफलिटिस टिक है रोटा वाइरस हो गया नियूमो कोकल डिजीज हो गया हीमोफिलस इन्फुएंजा टाइप बी ठीक है वह एचाईबी तो यह क्या है इस तरह की य जाती है जो यूनिवर्सल इम्मुनाज़ाइशन प्रोग्राम में उसके अंतर गया था नेक्ट के हम बात करते हैं तब वैक्सीन अर्प्रोवाइड़ थूए नेटवर्क और प्राइमरी एल्सेंटर्स कम्यूनिटी एल्सेंटर्स एंड डिश्टेक्र होस्पिटल्स तो यह क्या है जो प्राइमरी एल्सेंटर्स है उनके दोरह भी दी जाती है प्रोवाइड कराई जाती है जो कम्यूनिटी एल्सेंटर्स होते हैं उनके दोरह भी जो प्रोवाइड कराई जाती है एंड जो डिस्टेक्ट होस्पिटल्स होते हैं तो उनके दोरह भी जो वेक्सि करना तो यह इसका इस प्रोग्राम का जो है एम है इसके लाब वह ओवर दे यह यूपी है जो मेड़ सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस एन इंक्रीज देखने को भी मिला है जो इमिनाइशन की जो प्रोग्रेस उसमें ठीक है कंट्री के अंदर नेक्ट पॉइंट है हमारा अकॉर्डिंट टु नेशनल फैंबली हेल्थ सर्वे 5 जो फेंड़ यूज तो उसमें कहा है बच्चों का जो 12 से 23 महिने के है ठीक है तो उनको जो सारी जो बेसिक जो वेक्सिनेशनस रहती है तो वो उने सभी को जो प्रोवाइट कराई गी थी और इसमें हम देखें Universal Immunization Program तो इसकी यह rate 62.3% जो देखी गी थी यानि इतने सारे जो बच्ची है ठीक है तो उनको जो है सभी जो basic जो vaccination रहती है तो वो उन सभी को जो प्रोवाइट कराई गी थी और इससे पहले जो है 2015 से 2016 के बीच में भी एक वार यह survey कराया गया था तब जो rate थी वो 44% थी तो तब के compare में तो improvement देखने को मिला है तब 44% थी अब 62.3% होगी तो improvement तो है इसमें नेस्ट बात करें तो जो इम्मिनाइशन प्रोग्रम वगरा रहते हैं तो इसमें अलग अलग तरह है के challenges वगरा face करने पड़ते हैं अगर हम challenges की बात करें तो the regions include vaccine agitacy, inadequate infrastructure and insufficient human resources तो अगर हम challenges या regions के हम बात करें तो बहुत सारे जो लोग हैं हो vaccine से agitate करते हैं तो उसे लगवा दे नहीं है और बाकी infrastructure भी क्या है पर नहीं होता है या फिर क्या है जो insufficient human resources होते हैं तो इनकी कमी कहीं न कहीं होती है इसकी वैसे क्या problem देखने को मिलती है इस तरह के challenges हमें face करने पड़ते हैं इस तरह के program में तो यह जो program है तो इसको कुछ चीज़ों पर और भी focus करना चाहिए जिसमें कहा है वैक्सिन की जो quality है उसको क्या improve करना चाहिए यानि services को improve करना चाहिए वैक्सिन तो improved है पहले से और बाके जो vaccine supply chain management है जो vaccine की supply की जाती है अलला जगाए पर वापे जो बच्चों को जो vaccine लगा ही जाती है तो यह जो chain management है तो इससे related भी कुछ issue हमें देखने को मिलते है तो इन से भी को भी identify करके उन्हें जो improve करना चाहिए तो यह हमारा universal immunization program हो गया तो इसमें यह सारी चीज़े हैं यह जो point है बस यह आपको ध्यान रखने है बाकी ज़्यादा आपको इसमें कुछ समयने की जबूत में है next अमरा यह जो topic आता है सबसे आखरी topic है unit 3 का तो यह हमारा national program for control blindness ठीक है तो blindness तो आप जानते ही हो जो अंदापन होता है जिसमें लोगों को कम दिखाई देता है तो इसके बारे हम बात करेंगे यहाँ पर तो national program इसमें क्या गया चीज जहाती है इसके बारे हम डिसकस करते है तो program को launch किया गया था 1976 इसका basic objective था कि जो blindness और जो visual impairment है तो इसके related जो cases बगरा है तो उनको reduce करना यह इसका objective था the NPCV aims to provide comprehensive IKEA services prevent blindness and rehabilitate visually impaired individuals तो इसका जो basic aim है इस program का तो इसमें क्या है जो IKEA से related services बगरा provide कराना जो blindness related जो issues अमें आते हैं ठीक है तो उन सभी को prevent करना बाकि जो visually impaired individuals से इनने देखाई देता ही नहीं है तो उनके लिए का rehabilitation centers बढ़ाना ठीक है तो यह इसका basic aim हो गया नेक्स आम बात करते हैं तर प्रोग्राम focus is following की strategies ठीक है तो इस program के अंदर को strategy बनाए गी है तो यह program उनके उपर focus करता है तो एक एक करके देख लेता है सारी strategy तो पहली है हमारी strengthening of IKEA infrastructure ठीक है तो इस program के अंदर क्या है जो infrastructure है IKEA services related या फिर जो hospital या फिर जो आई बैंक्स होती है जो visual centers रहते हैं तो इनका जो infrastructure है उसको जो improve करना यानि उसकी जो strength उसको बढ़ाना second it also focuses on the training of IKEA personal and the development of human resources for IKEA services तो इसके अंदर क्या है कुछ जो personal होते हैं तो उनको training बगरा provide कराई जाती है IKEA related कि IKEA related जो services होती है तो उनको जो कैसे provide करना है ठीक है और बाकी human resources के development के उपर भी focus किया जाता है second जो strategy आती हो हमारी promotion of eye health ठीक है तो eye health को जो promote करना जो awareness program है वो चलाना बाकी लोगों को बताना के eye health क्या होती है और IDGs होती है वो क्या होती है और उससे जो है कैसे prevent करना है अपने आपको तो awareness program वगरा चलाना also focus stage on the promotion of eye health through school health programs, workplace health programs and community based programs ठीक है तो यह जो है और भी चीज़ों के उपर focus करता है जैसे promotion of eye health through school health program schools के अंदर भी क्या health programs चलाई जाते है जिसमें लोगों को बताया जाता है कि eye health क्या होती है उससे जो है कैसे deal करना है workplace health programs ठीक है जहां पर काम करते हैं लोग ठीक है किसी company office में तो वहां पर भी जो इस तरह के program चलाई जाते हैं बग यह community based program तो चलाई जाते हैं ठीक है तो इससे क्या है eye health को जो promote किया जाता है third जो हमारी strategy आती है जो हमारी detection and treatment of eye diseases ठीक है तो सबसे पहले इसका जो aim है तो सबसे पहला यह में है कि detect करना ठीक है और फिर उसका treatment बगर जो provide करना eye diseases और इसमें कहाए एक network जो बनाए जाता है eye care facilities का जिसमें primary health centers, district hospitals और जो specialized eye care centers होते हैं तो उनकी जो एक network जो बनाया जाता है और वहाँ पर यह सारी facilities provide कराई जाती है also provide free treatment for cataract which is leading cause of blindness in India, तो एक cataract है ठीक है, तो एक disease है, तो इसकी वैसे कि हमें blindness की problem देखने को मिलती है तो इसका जो free treatment बगरा provide कराना, ठीक है, जिसकी वैसे जो blindness की problem में उसको कम किया जा सके, तो यह हमारी third strategy होगी सबसे last test की strategy की बात करें के rehabilitation for visual impaired individuals तो जो visually impaired है यानि जिन्हें दिखाई देता रही है, अब बिलकुली कम दिखाई देता है, ठीक है, तो उनके लिए का rehabilitation centers वगरा बनाना बाकि उनको चस्मी वगरा देना और low vision rates या फिर जो braille devices, braille devices मतलब ऐसी devices होती है, जो अंदों के लिए होती है जो कि अबरे अबरे आपने अच्छा देखे होंगे, उस पे लेखे रहते हैं, तो अंदे लोग जो होते हैं उस पे ऐसे हाथ से उंगलियों से उसे feel करके जो आप पढ़ते हैं, ठीक है तो इस तरह है कि devices बगरा उन्हें provide कराना, vision, aids बगरा provide कराना, spectacles बगरा उन्हें देना, तो इस तरह की चीज़ें क्या rehabilitation centers में provide की जाती है the program also provides vocational and employment opportunity for visually impaired individuals तो program के अंदर के जो vocational and employment opportunity बगरा भी provide कराना, यानि बोल के उन्हें बताना, बाकि जो अंदे लोग होते हैं, तो वो employment कैसे ले सकते हैं, ठीक है, यानि उनके लिए क्या employment opportunity है क्या काम कर सकते हैं वो, ठीक है तो यह सारे चीज़ें भी क्या program के अंदर आती है next इसमें बात करें है कि the NCV hedge made significant progress in reducing the burden of blindness in India इस program की वैसे कि हमें significant progress हमें देखने को मिलती है, बाकि जो blindness related जो burden है वो भी हमें कम होते हुए देखा गया है इस program की वज़े से according to the latest survey conducted in 2019 से 2020 the prevalence of blindness in India has reduced from 1.1% in 2001 to 2002 to 0.5% in 2019 से 2020 तो simply आप ऐसे समा सकते हुए तो 2019 से 2020 तक जो एक survey जो है conduct किया गया था तो इसमें जो prevalence है blindness का तो ये reduce होते हुए देखा था 1.1% तो 2001 से 2002 तक जो है 1.1% जो है हमें reduction देखने को मिलाता हूँ 2019 से 2020 तक 0.5% हमें reduction देखने को मिला था ठीक है तो ये हमारे latest survey में ये चीज notice की गई थी the last point is कि the program has also increased the availability of IK services and has provided treatment for cataract to a large number of individuals तो ये जो program है इसकी वहाँ से जो IK services है उनकी availability में भी हमें बढ़त देखने को मिली increasement देखने को मिला and जो cataract related जो treatment है तो वो भी क्या है ज्यादा से यादा लोगों को provide कर रहे गए तो ये हमारा सबसे आगरी topic था ठीक है और इसमें बस आपको इतनी चीज़ें समझ नहीं है बाकी आपको एक जिया में लिखके आना है बस point आपको याद करे लेने है तो ये था हमारा सबसे आगरी topic unit 3 का unit 3 हमारी finish हो चुकी है अब हम start करेंगे unit 4 तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care